फर्स्ट ऑफ ऑल तो देखो यार, मुझे पता ही नहीं था कि कोई Do Aur Do Pyaar करके कोई मूवी भी आने वाली है। अब मैंने बुक माई शो जो एक ऐप है उसको ओपन किया और सोचा कि यार क्यों ना इसके ऊपर देखा जाए कि आने वाले फ्राइडे में कौन सी मूवी आने वाली है, हॉलीवुड या Bollywood. वहां पर मुझे ये मूवी दिख जाती है और ये मूवी थिएटर्स में आई होती है। अब एक मैंने काफी बार ऐसा एक्सपेरिमेंट कर रखा है कि मैं कोई मूवी जब देखने जाता हूँ जो मुझे पता नहीं होता है तो मैं उसका ट्रेलर फिर देखता ही नहीं हूं, मैं सीधा चला जाता हूं। भाई साहब एक तरीके से सरप्राइज निकलेगा, या तो हम सरप्राइज हो जाएंगे या वैसे हम ही सरप्राइज हो ही जाते हैं, मतलब अच्छे या बुरे ढंग से सरप्राइज तो एक ऑडियंस ही होती है उसमें। खैर मूवी में जो मेन जो मेरा मतलब देखने का पीछे रीजन था कि इसके अंदर एक तो Pratik Gandhi और दूसरे Vidya Balan, जो ये दो मेन कलाकार थे, मुझे इनके कारण लगा कि यार ये मूवी को अच्छा तरीके से मतलब आगे बढ़ाएंगे या फिर इनकी मूवी ज्यादातर अच्छी ही होती है। मतलब Vidya Balan की जो मैंने इकलौती जो उनकी मूवी देखी थी, इकलौती के काफी सारी मूवीज देख रखी है जो इन्होंने अपने दम पे आगे बढ़ाई है, जैसे कहानी करके जो मूवी है वो मुझे वो बहुत ज्यादा पसंद आई थी, उनकी परफॉर्मेंस या फिर जो उस मूवी की स्टोरी थी वो मुझे काफी ज्यादा पसंद थी। तो इसलिए सोचा कि क्यों ना यार इस मूवी को एक बार ऐसे ही बिना किसी ट्रेलर के देखा जाए। तो मैंने भाई साहब इस मूवी की टिकट जो है बुक कर दी और चला गया इस मूवी को देखने। अब देखो यार इस वीडियो के अंदर जब आप मतलब इसको कंटिन्यू कर ही रहे हो तो इसके अंदर स्पॉइलर है, इसलिए क्योंकि कुछ चीजों के ऊपर मुझे बात करनी है, क्योंकि ऐसा ही इसके अंदर कॉन्सेप्ट दिखाया गया है जिसके ऊपर बात करनी बनती है। अब आपको लगेगा यार आपने स्पॉइलर क्यों दे दिया, तो वीडियो आप यहीं पर पॉज कर सकते हो। हाँ, उससे कुछ नुकसान मेरा भी हो जाता है क्योंकि मतलब वो एक एवरेज टाइम है वो घट जाता है, कोई बात नहीं, फिर भी आप इस वीडियो को यहीं पर छोड़ सकते हो अगर आपको स्पॉइलर नहीं देखने हैं तो। अगर जिन्होंने देखना है वो तो ऑब्वियसली इसको कंटिन्यू करेंगे। तो मूवी की स्टोरी हमें क्या देखने को मिल जाती है, दो कपल होते हैं, एक का नाम होता है अनिरुद्ध और एक होता है कवि। मतलब दो कपल क्या एक ही कपल होता है जिसके अंदर दो लोग होते हैं, एक जिसका व्यक्ति का नाम है अनिरुद्ध और दूसरे होते हैं काव्या। अब अनिरुद्ध और काव्या की 12 साल मतलब उनकी एक शादी को हो चुके होते हैं, उनकी लव मैरिज हुई होती है, 12 साल बीत चुके हैं उनकी शादी को। अब 12 साल बीत जाने के बाद अब इनको एहसास होता है कि यार हमारे लाइफ में वो वाला फन नहीं रहा जो पहले कभी हुआ करता था। तो अब एक दूसरे से बोर होकर ये लोग एक दूसरे को चीट करना स्टार्ट करते हैं। अनिरुद्ध जो है वो नोरा या फिर रोजी एक ही लड़की के नाम है उसको डेट करना शुरू करता है। वहीं काव्या जो है वो विक्रम नाम के एक व्यक्ति को डेट करना शुरू करती है। अब कुछ टाइम बाद इनको कहीं जाते हैं तो इनको रियलाइज होता है कि यार हम दोनों में फिर से प्यार हो गए और ये फिर से पैचअप कर लेते हैं। और अब ये जो लोग जो स्टार्टिंग में खुद को एक दूसरे को जो धोखा दे रहे थे, आ, अब ये क्या कर रहे हैं, दो अलग अलग लोगों को जिनको ये वादा कर चुके हैं कि हम डाइवोर्स ले लेंगे, आपसे शादी कर लेंगे, अब उनको ये धोखा दे रहे हैं। साला ये चल क्या रहा है। और फिर जब ये मियां बीवी की आपस में बन जाती है, वही आपस में एक दूसरे से प्यार इनका बन जाता है, तभी यार किसी ने सही कहा है मियां बीवी की लड़ाई में नहीं आना चाहिए, वरना यार इसके अंदर बेचारे का कटता किसका है, जो तीसरा चौथा पांचवा और कोई होता है उनका कट ही जाता है। अब देखो इंसान क्या सोचता है इस मूवी की एंडिंग में हमें क्या देखने को मिलने वाला है कि भाई साहब अब यहाँ पर मियां बीवी के बीच में सब मिसअंडरस्टैंडिंग जो है वो सब सही हो गई होंगी, अब आपस में ये आराम से प्यार से रहने लग जाएंगे, या फिर जो हमें एक एंडिंग दिखाई जाएगी उसका कोई रीजन, मतलब उसका रीजन क्या, उसका कोई मतलब बनेगा, कोई लॉजिक हमारे सामने आएगा, यही सोचकर तो हम उसकी एंडिंग तक जाते हैं। और यही मतलब मैं सच कहूंगा कि इस पूरी मूवी को देखने का एक जो मेन रीजन था कि यार इसकी एंडिंग में हमें क्या देखने को मिल रहा है। सो ऑब्वियसली हम एक प्रेडिक्ट करते हैं एक एंडिंग को कि यार ऐसी तो एंडिंग होगी, लेकिन इसमें ऐसा कुछ भी नहीं था। या तो देखो यार मेरे पास उस लेवल की समझ नहीं थी कि मैं इसकी जो मूवी की एंडिंग है वो समझ नहीं पाया, या फिर भाई साहब जो इस मूवी के मेकर्स हैं उनको खुद ही नहीं पता था उन्होंने क्या एंडिंग बना दी जिसका कोई मतलब ही नहीं बनता है। और इस तरह की मूवी बनाने के पीछे का क्या लॉजिक है, क्या कारण है, ये समझ में नहीं आता। मतलब कि किसी कपल के बीच में अगर प्यार खत्म होने को ये कहते हैं कि उनके बीच में सेक्स नहीं हो रहा है तो वो प्यार खत्म हो गया, तो पता नहीं ये किस लेवल का प्यार ये दिखाते हैं, कौन सा ये प्यार दिखाते हैं, कहां से इस कॉन्सेप्ट को ये चक के ले आते हैं हमारे बीच के अंदर। अगर आपको कोई प्रॉब्लम दिखानी है, जैसे कहते हैं ना कि मॉडर्न मैरिज हो गई, ये नई तरीके की नई जनरेशन के लोगों की मैरिज है, आपको उसके अंदर प्रॉब्लम ही दिखानी है। प्रॉब्लम तो देखो ना पुरानी ना नई होती है, प्रॉब्लम तो प्रॉब्लम ही होती है। और प्रॉब्लम किस कपल के बीच में नहीं होती है भाई साहब। अब इसका मतलब ये तो नहीं होता कि वो एक दूसरे को चीट करना स्टार्ट करते हैं। ऑब्वियसली चलो आपको प्रॉब्लम दिखानी ही थी तो वो सही ढंग से उसका कोई तरीका होता उससे दिखाया जाता है। ये कौन सा लॉजिक बनता है कि भाई अगर उसको लगा कि भी एक लड़की को लग रहा है कि उसका पति मतलब उसमें कुछ चेंजेस आ गए हैं, फॉर एग्जांपल कि यहाँ पर जो अनिरुद्ध और काव्या के बीच में जो दूरी होने का कारण इन्होंने जो दिखाया है वो ये कि अनिरुद्ध जो है वो काम में बिजी हो गए, वो पहले जैसा नहीं रहा है, पहले जैसा हंसता नहीं है। यार 12 साल बीत गए हैं, अब 12 साल के बाद लाइफ इंसान के अंदर कुछ ना कुछ चेंजेस आते हैं, कुछ क्या बहुत ज्यादा चेंजेस आते हैं, वो उस तरीके का इंसान नहीं रहता है। तो यार कैसे एक्सेप्ट कर सकते हो कि यार वो पहले जैसा नहीं हंसता है, पहले जैसा जोक नहीं मारता है। अगर वो उस चीज का नहीं है तो भाई साहब मैं बदल जाऊंगा या बदल जाऊंगी, मैं किसी और को अपनी लाइफ में ले आऊंगा या ले आऊंगी। ये किस तरीके की सोच दिखा रहे हो यार, ये कौन सा प्यार हो गया? ये तो एक तरीके से कह सकते हैं ना कि हवस हो गई। अगर कुछ दिन तक अपने पार्टनर के साथ अगर बात नहीं हुई है या फिर उनके उसके साथ सेक्स नहीं हुआ, फिजिकल रिलेशन नहीं बने, तो समझ लो प्यार खत्म हो चुका है। ये परिभाषा जो है वो आज की Movies के, ये Do Aur Do Pyaar करके मूवी जो आई है इसके अंदर हमें देखने को मिल रही है। और जो एंडिंग है यार वो जिसमें कि भाई सब दो, ये जो चारों लोग हैं, अनिरुद्ध हो गया, काव्या होगी जो हस्बैंड वाइफ है, अनिरुद्ध जिससे प्यार करने मतलब जिसमें बताया गया अब ये किसी और को प्यार करने लगे है, रोजी या फिर जिसका नाम दूसरा नाम रो, नोरा होता है, और काव्या जो एक विक्रम नाम के आदमी को प्यार करने जाती है। लास्ट में भाई साहब क्या होता है उन चारों का, ये चारों के चारों ही अलग हो जाते हैं ना मियाँ बीवी आपस में बचे उनके बीच में तलाक हो जाता है, ना जो इनके साथ जो अफेयर कर रहे थे उनके बीच में कुछ रहा वो अलग हो जाते हैं। क्या ही बना उस चीज का, क्या रिजल्ट निकल के आया वहां पे, कोई हमें उससे मैसेज लेना चाहिए, क्या मैसेज बन रहा है? एक मैसेज ये बनता है कि यार इस तरीके की वाहियात मूवी को ना ही देखो यार, मूवी की स्टोरी बहुत ज्यादा स्लो है, बहुत ज्यादा बोरिंग है, इसके अंदर कहीं पर भी आपको इंटरेस्ट लेने के लिए कोई भी रीजन नहीं नजर आएगा। मेरे पीछे भाई, मैं, मेरे पीछे क्या <laughs> मैं, मैं, मतलब मेरा इस मूवी के पीछे देखने का रीजन ये था कि यार इस मूवी के ऊपर मैं रुपए लगा चुका था। सिंपल सा रीजन तो ये था। Vidya Balan और जो Pratik Gandhi उनके बीच की जो जोड़ी है वो उतनी खास हमें नहीं लगती है, मतलब वो उनकी कह सकते हैं कि यार वो जचते नहीं है साथ के अंदर। हाँ, परफॉर्मेंस उनकी अच्छी है, कुछ कुछ जगह पर मूवी में डायलॉग जो है वो काफी अच्छे लगे, मतलब कॉमेडी के तौर पर कोई भी मूवी हमें कॉन्सेप्ट वाइज अच्छी नहीं लगती है, कहानी इसके अंदर अच्छी नहीं है, स्लो बोरिंग है ये मूवी। मेरी तरफ से तो देखो मैं इस मूवी को देना चाहूंगा टू आउट ऑफ टेन। अगर आप लोगों ने मूवी देखी है तो प्लीज कमेंट करना कि आप लोगों को मूवी कैसी लगी, और अगर नहीं देखी है और आप सोच रहे हैं कि आप फैमिली के साथ इस तरीके की मूवी को देखें या अपने वाइफ के साथ, अपने पार्टनर के साथ इस मूवी को देखें, तो मुझे लगता है कि यार इस तरीके की मूवी ना ही देखो तो ही बेटर है, क्योंकि यार ये मूवी कहीं ना कहीं आपके, मतलब ऐसा नहीं है कि आपके पार्टनर के मन में कोई शक जो है वो पैदा कर देगी, ऐसा शक पैदा नहीं करने वाली, बस कहीं ना कहीं यार ये आपके सर में दर्द कर देगी। तो बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।